हेलो दोस्तों क्या आपने मूली की फली की सबजी बनाई है अगर नहीं बनाई तो इस वीडियो को पूरा लास तक देखें जैसे कि आपको अच्छे से समझ में आये यह मैंने मूली की फली ली है जिसे कि हम सिंगले बोलते हैं आपके हैं क्या बोलते हैं यह मुझे कमेंट कर के बताएं इनकी हैं मैं दोनों साइट काट लेती हूं इस तरीके से जहां भी हाड लगें आपको वह पूरा तोड़ देना है अब इसको अच्छे से धुलंगे मैं इसे काट लेती हूँ ये मैंने काट लिया है आप चाहें तो इसे ठोड़ा और लंबा काट ले ये मैं चारएं से में चोटे साइज में काट लिया है मैं कड़ाई में तेल गरम कर लेती है इसमें जीरा प्याच डाल लेते हैं हरी मिर्च दो बारी कटी हुई और अब जो हमने सिंग ले लिये थे उसे भी डाल देते हैं और अच्छे से भून लेंगे दो तीन मिनट तक दो तीन मिनट हो गए है मैं इसमें लाल मिर्च डाल रही हूँ धनिया पोडर नमक स्वाद अनुसार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक और पकाना आए हमें कि अब अब हमने जो आलू काटके रखेते इसमें डाल देते हैं और आलू को अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें लास्ट में मैं हल्दी पूर्टर डाल देंगे और थोड़ा गरम मसाला है इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे थोड़ा सा पानी डाल करके ढखकर कवर कर देंगे और 4-5 मेट तक पका लेंगे यह खाने में टेस्टी भी होते हैं और हमारे पेट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं तो इसे जरूरी खाए जाडों में यह हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादे फायदे मन्द है हमारी सबजी बन करके तयार है और ये बहुत ज़्यादे टेस्टी बनी है एक बार इस सबजी को जरूर ट्राइ करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपकी ये सबजी कैसी बनी है ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है पनाटे और पूड़ी के साथ में तो एक बार जोरू टीट आए करें अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले थैंक यू लाइक से रण सब्सक्राइब और कमेंट करके बताएं कि यह सब्सक्राइब आपने किस किसने खाई है और आपको कैसी लगी थैंक यू